काडन वस अभी बन हो गया है आधा उनका टूड गया है बहुत ज्यादा लंब है करीबन 6 फिट करीबन 6 फिट का है इस वेल्कम बैक में यूडिव चैनल आप सभी के स्वागत है मेरे कॉनने ब्लॉक को इडिये पर आसके अप सबी लोग अच्चे होंगे और हर वारी की तरह मैं आप लोगों के लिए नई वीडियो लेकर आता रहता हूं और आज मैं आप लोगों के लिए एक नई वीडियो फिर से प्रगट हुआ है जिसका आज मैं आपको दर्सन कराऊंगा तो चलिए फैंड में वहां जाने के लिए आ चुका हूं उस गाओं में जाने के लिए और यह है उस गाओं का पैडगरी वाला रास्ता है और इधार है हमारा मेरोड चलिए फैंड हम आगे तिरफ चलते हैं और आपको वहां का दर्सन कराते हैं और अगर आप हमारी चलना पर नहीं हो तो प्लीज चलना सब्सक्राइब कर दीजिगा और वीडिया तो नाम ला पहली बताबे आप मन के नाम कहा रहे परमेस्वर्सा हुए है ना तो भाईया जो स्यूलिंग जो निकले है धरती से हैं तो उला यहने के कतना दिन हो गया यहां पर दाइसे तीन मैना होगा ना और इला सबसे पहली कुन देखिस से कर भालू कोना के आदमी देखिस है ना तो उला कोई सपना होगे रदेरी से हार है तो यहां पर पूझा पार्ट करें तो अभी तो यहां पर पूझा-पार्ट करें रहे कोई ने को ऊठिक आध्मे फटिस पूझा अबिश्साबण आध्मिवर्स पूझा तो चलो है तो चलो यह ठीक नापमन से जानकारी लेन अतना तो फ्रण आप देख सकते हैं इधर छोटा छोटा इधर सीड़ी बनाया हुए है और यह घने जंगलों के बीच में यह शिवलिंग जिसका आप घर बैठे दर्सन कर सकते हैं और यह जो आपको शिवलिंग दिखाए दे रहा है यहां पर कोई का बताए भी यह सारं अपना दिया था कि यह घने जंगलों के बीच में यह शिवलिंग निकला ऐसा करके यहां पर कुछ लोग आये थे और इनको हिला डूला कर देखें तो फिर यह हिला नहीं और यह हां तो सबसे पहले वही देख रही है शिवलिंग ला तो आप देख सकते हैं काफी बड़ा क काथे में काफी बड़ा है शिवलिंग जैसे कि हमने आपको अपने पीछली वीडियो में दिखाया था और कुरा और त्यूरय यह और महासमुंजिला किशनपूर और मुंगा शेर में बाकी सभी शिवलिंगों का आपको दर्शन करा था वैसे ही शिवलिंग यहां पर काफी यहां पर कुछ बड़ा है तो अबहें ज्यादा बड़ा है जो आपको देखने के लिए मिलेगा आप देख सकते हैं आपको और यह जैदा नसे पिर दिखाता हों क्यां प्रेंड गया है यह साड़ेच है और इसकी लंबाई साड़ेच है अब देख सकते हैं काफी बड़ा है सीवलिंग और अब यहाँ पर लोगो को जो है आवगवन कुछ काड़न वस अभी बन हो गया है और यहाँ पर कुछ नारियल ऑगेडर चड़ा हुए देख सकते हैं और इस तरफ दिखाते हैं हम आपको चारो तरफ जंगल ही जंगल है और कहते हैं कि यहाँ पर कोई नाग देवंता का भी वास होता है जो यहाँ से कुछ दूरी पर है साव डेर सो मिटर की दूरी पर है पर तो चलिये फ्रेंड मैं घर निकलना ही वाला था तो यह बोर रहे हैं कि इधर नाग देवंता का जो है इस्थान उस तरफ मुझे लेकर चल रहे हैं मैं उस तरफ चलता हूं और आपको जहां पर नाग देवंता रहते हैं जो सीवलिंग के सीवलिंग में जाकर वो लिपड जाते हैं आपको लेकर चलता हूं आपको नाग देवंता का दिखाते हैं यहां पर इस्थान है तो यहां से आना जाना करते हैं यहीं पर तो आप माना भाया वहला शिवलिंग में यहां के देखे हुआ लपते वगएरा अच्छा एक दिन सुरू में सुरु दिन में दिखे रीज़ है ना नजर में अच्छा तो फ्रेंड आपको दिखाते हैं यहां पर है उनका बिल जहां पर उनका घर है यहां पर निवाज़ इस्तान है नाग देवंता का तो फ्रेंड फाइनली में मुझे नाग देवनता का जो सहरा है वो मिल गया और यहां पर देख सकते हैं इनका पूंच है और काफी जादा लंब है इधर आप देख सकते हैं उनका सहरा और यह है उनका सहरा देख सकते हैं इधर है उनका सर तूड़ गया कोई बात नहीं उनका सहरा छोड़कर यहीं से निकले हैं और काफी ज़्यादा यहाँ पर लंब है अब यहाँ हाथ में पकड़के इनको हमको दिखा रहे हैं देख सकते हैं आधा उनका टूड़ गया है बहुत ही जादा लंब है करीबन 6 फिट करीबन 6 फिट का है नाग देउता की लंबाई तो हुरन देख सकते हैं साक्षात आपको घर बैठे दर्सन करने के लिए मिल जायागा भोले नाथ कि उनके गले पे रहने वाले नाग दे होता